नमस्कार, made in Assam YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे या कंपैरिजन करेंगे दो drill machine का, दो stand drill machine का। आप एक को bench drill भी कह सकते हैं। पहला कंपैरिजन है साइज़ का। आप इसका साइज़ देखो, ये बहुत छोटा है और ये बड़ा है। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये थोड़ा महंगा है, मतलब ज़्यादा नहीं, लेकिन ये इससे बड़े वाले से थोड़ा सस्ता है। इसका जो स्पेसिफिकेशन है, मतलब इस, इसमें जो फैसिलिटीज़ है ये बहुत अच्छा है, लेकिन उसमें नहीं है। और इस, ये भी अच्छा ही है, लेकिन कुछ ही मामलों में, ज़्यादातर मामलों में ये फेल ही मारेगा, ठीक है। तो यह है ब्रांडेड कंपनी का इंको का, और यह है लोकल। लोकल प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए ताकि हमारा देश का जो कंपनी है वो भी ग्रो करे, लेकिन अच्छे प्रोडक्ट पे, ठीक है। पहले हम दोनों मशीन के प्राइस के बारे में ही बात करेंगे। इसका प्राइस है ट्वेल्व थाउजेंड, मैंने ऑफलाइन लिया था, और इसको मैंने ऑनलाइन लिया था आठ हज़ार का। इसका जो मोटर है वो हाफ एच पी का है, उसका मोटर भी हाफ एच पी का है, ठीक है। लेकिन वो मोटर ज़्यादा पावरफुल है क्योंकि उसमें दो कैपेसिटर है और इस मोटर में एक ही कैपेसिटर है। इस मोटर का एक साल का वारंटी है, लेकिन इसका नहीं है। ये एक साल से ज़्यादा ही चल गया, ये जो मशीन है एक साल से ज़्यादा ही चल गया, ठीक है। और इसका जो बिल्ड क्वालिटी है इससे थोड़ा कमज़ोर है, बुरा नहीं है, लेकिन इस, इस मशीन से थोड़ा कमज़ोर है। लेकिन इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है, लेकिन, लेकिन फिनिशिंग बहुत ही बकवास है, बहुत ही घटिया है। इसका फिनिशिंग बहुत ही अच्छा है और इससे इसका एक्यूरेसी भी अच्छा है, वो भी मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। एकदम परफेक्ट एक्यूरेसी नहीं है, लेकिन इस मशीन से तो अच्छा ही है, ठीक है। और आप इसका फिनिशिंग देख ही सकते हो, ये टूटा फूटा हालत में ही मुझे मिला और बहुत साइड पर कलर ही नहीं है। फिर भी जो भी हो, लेकिन इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है, इसी वजह से ये बहुत भारी भी है। ये साइज़ में छोटा होने के कारण आप इस पर ज़्यादा हाइट की चीज़ें नहीं रख सकते, मतलब हाइट की चीज़ें रख के आप ड्रिलिंग नहीं कर सकते। इस पे आप एक सेफ गार्ड भी आया था, यहाँ पर फीड रॉड भी आया था, लेकिन वो टूट गया था, मशीन गिर गया था इसीलिए टूट गया। लेकिन यहाँ पर एक सेफ गार्ड आया था, यहाँ पर एक फीड गेज भी आया था। जो जो फीड गेज था ये बहुत एक्यूरेट था, ठीक है। ये तो एक्यूरेट नहीं है, इसका फीड गेज <laughs> ऊपर नीचे होता है। और दूसरी बात, यहाँ पर कुछ भी प्रोटेक्शन के लिए नहीं आता है। यहाँ पर डायरेक्ट जो स्पिंडल है वो टेपर स्पिंडल है और ये टेपर शाक है, ये डायरेक्ट यहाँ पर फिट हो जाता है। यहाँ पर एक आ, स, मतलब स्लीव है, वहाँ पर आर्बर या सॉकेट लगता है। ये थ्रेडेड आर्बर लगाया है मैंने, शायद इसको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत वॉल्विंग करता है, ठीक है। तो ये थ्रेडेड चाक है, ये थ्रेडेड चाक नहीं है। इसमें कोई कोई असुविधा नहीं होगा आपको, दोनों ही अच्छा ही वर्क करता है। यहाँ पर आपको आप देख रहे होंगे इसका आरपीएम कितना है, ठीक है। तो ये 350 वाट का है, इसका साक साइज है 13 एम एम और इसका लोएस्ट आरपीएम है 580 और इसका हाईएस्ट आरपीएम है 2650, ठीक है। और इस मशीन का वेट है 16 केजी। इसका जो टेबल साइज है, ठीक है, इसका टेबल साइज आपको मिलेगा, इसको टेबल कहते हैं। इसका टेबल साइज 160 इंटू 160 और ये है इसका बेंच और इसका साइज है 291 इंटू 183 एम एम। ये जो बेस या बेंच है ये बड़ा होने से क्या होता है, अच्छा होता है। इस मशीन की हाइट के हिसाब से ये ठीक है, लेकिन इस मशीन का जो हाइट है यहाँ पर तो मेंशन नहीं है, तो इस मशीन का जो हाइट है तो उसके हिसाब से मुझे ऐसा लगता है इसको थोड़ा और चौड़ा होना चाहिए। अगर मैं इसको देखिए आप थोड़ा सा भी अगर पुश करूँ तो ये इधर उधर होता है। और एक बात वजह है कि इसका जो फिनिशिंग है वो अच्छा नहीं है, तो कहीं पर ये थोड़ा ज़्यादा है, मतलब ये रेगुलर फिनिशिंग नहीं है, ये इरेगुलर है, इसीलिए शायद ये हिलता है, ठीक है। तो इसमें ये ये प्रॉब्लम है। और आप देख सकते हैं इसका बेल्ट ओपन है, इसमें भी चार पुली है, मैं आपको खोल कर दिखाऊंगा। इसमें भी चार स्टेप का पुली है, लेकिन इसका बेल्ट ओपन है। इसकी वजह से क्या होगा, जो मोटर है, मोटर पर कुछ डस्ट या रस्ट गिर सकता है, क्योंकि वर्कशॉप पे अगर काम चल रहा है तो वो सब तो गिरेगा ही, और इसकी वजह से मोटर जल्द ही ख़राब होने का चांस रहता है, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर एक प्रॉपर कवर है, इसकी वजह से बहुत सेफ रहता है। कभी अगर आप, आपका हाथ बाई चांस यहाँ पर फंस गया तो आप, आपका एक्सीडेंट भी हो सकता है, आप जख्मी भी हो सकते हो। और इस मोटर में आपको इनबिल्ट स्विच आता है, ये स्विच देख रहे हैं तो ये स्विच आया, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं आता। यहाँ पर तो आपको इसका वायर भी नहीं आएगा, ठीक है। ये वायर मुझे खुद लगाना पड़ा, ये स्विच भी मुझे खुद लगाना पड़ा, तो इसमें तो ये प्रॉब्लम है। दूसरी बात, आप जब बेल्ट को टाइट करोगे तो यहाँ पर स्प्रिंग टाइप है, तो आप, आप खुद ही अकेले ही इसको मतलब बेल्ट को टाइट कर सकते हो, लेकिन उस मशीन में ऐसा नहीं है, आपको दो लोग तो लगेंगे ही उसका बेल्ट टाइट करने के लिए, और बहुत ही मेहनत का काम है, ठीक है। ये मशीन भी बहुत भारी है और जल्दी से टाइट भी नहीं होता, मतलब आप उसको ज़्यादा बेल्ट ऊपर नीचे या आप ज़्यादा स्पीड कम ज़्यादा नहीं कर सकते, तो आपको बहुत तकलीफ होगी। और ये है इस मशीन का अंदर का सिस्टम, सेम ही है। यहाँ पर आपको फाइव स्टेप पुली मिलता है, एक दो तीन चार और पाँच, लेकिन वहाँ पर आपको सिर्फ चार स्टेप का ही पुली मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर छोटी-छोटी बात पर भी ध्यान दिया गया है। यहाँ पर एक चार्ट है, ठीक है। इसकी सहायता से आप, आपको जितना आरपीएम का रिक्वायर होगा, रिक्वायरमेंट होगा, आप उसी हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो मुझे इस मशीन को यूज़ किए हुए एक साल हो गया। और, और हाँ, यहाँ पर एक और फैसिलिटी है। यहाँ पर जो आप ये नंबरिंग देख रहे हो, हाँ, मेरा कैमरा ठीक नहीं है इसीलिए आपको धुंधला दिखाई दे रहा होगा। इसको आप फोर्टी फाइव डिग्री एंगल तक आप मतलब इंक्लाइन कर सकते हो, ठीक है। और उस मशीन में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उस मशीन में ऐसा कुछ नहीं है, आप सिर्फ बेड को थोड़ा हाइट एडजस्टमेंट कर सकते हो। यहाँ पर ये जो नट बोल्ट है इसको लूज करके आप बेड को ऊपर नीचे ही कर सकते हो। और सबसे ज़रूरी बात, यहाँ इसका जो सेंटर है और ये बेड का जो सेंटर है, ये दोनों मैच नहीं है। तो कभी भी आपका बीट यहाँ पर लग के बेड ख़राब हो सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा मुझे, ठीक है। आप इस ऐसा मशीन आप कभी मत लेना, प्रॉपर चेक किए बिना आपका पैसा मत देना किसी को, ठीक है। तो मुझसे गलती हो गया ये। और इसमें ऐसा नहीं है, इसमें भी एक्यूरेट सेंटरिंग नहीं है, लेकिन उससे बेहतर है, ठीक है। और इस मशीन को चलाया है मुझे एक साल हो गया, तो ज़्यादा मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं आया इस मशीन में। हाँ, रैक टूट गया था ज़्यादा प्रेशर देने की वजह से, तो ये मेरी ही गलती थी और उसको मैंने रिपेयर भी कर लिया। तो उसको कैसे रिपेयर किया तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो लाऊंगा, लेकिन आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर करना। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।